हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Anshu Digital Classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जैसे कि whatsapp में बोल्ड कैसे लिखते हैं, इटैलिक कैसे लिखते हैं या फिर स्ट्राइक थ्रू कैसे लिखते हैं, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से whatsapp को ओपन कर लेना है। जैसे कि हमें बोल्ड में लिखना है तो आपको क्या करना है, यहाँ से स्टार मार्क ले लेना है। इसके बाद कुछ भी आप लिखते हैं, जैसे कि हम लिखते हैं ये अंशु डिजिटल, ठीक है ना, डिजिटल क्लासेस, और उसके बाद फिर से आपको सेंटेंस के एंड में स्टार मार्क लगा देना है। आप देख सकते हैं ये सेंटेंस बोल्ड में हो गया है और इसे भेज देना है, ठीक है। और इसी तरीके से मान लीजिए आपको इटैलिक में लिखना हो तो उसके लिए आप फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये अंडर स्कोर का जो सिंबल है इस पे क्लिक करेंगे और फिर आप कुछ लिखेंगे, जैसे कि हम लिखते हैं। लिखने के बाद फिर से सेंटेंस के एंड में आपको जो है फिर से ये अंडर स्कोर का साइन लगा देना है। देख सकते हैं ये इटैलिक में हो गया है, फिर इसे सेंड कर देना है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आपको स्ट्राइक थ्रू में लिखना हो, जैसे सेंटेंस कोई लिखा हो उसके बीच से एक लाइन काटा हुआ हो, ठीक है, तो वैसे लिखने के लिए आपको जो है यहाँ से आपको ये टिल्डे वाला साइन ले लेना है, ठीक है ना, दो साइन लेना है और बीच में इसके लिखना है, ठीक है ना। ऐसे भी कर सकते हैं आप। जैसे यहाँ पे हम कुछ लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए हम लिख रहे हैं हेलो, ठीक है, और लिखने के बाद इसे सेंड कर रहे हैं। देख सकते हैं ये स्ट्राइक थ्रू में हो गया है, ठीक है ना। दोस्तों आप बिना सिंबल यूज किए भी आप इसे बोल्ड कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, इस सेंटेंस को, पूरा सेंटेंस को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बोल्ड लिखा हुआ है, इस पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं ये सेंटेंस बोल्ड हो गया है, ठीक है ना। फिर इसे आप सेंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक सेंटेंस हम टाइप किए हैं, इसको हमें इटैलिक करना हो बिना सिंबल के, तो इस पूरे सेंटेंस को हम सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद इस जो डॉट, दो डॉट दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे इटैलिक लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इटैलिक पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं ये इटैलिक हो गया है, ठीक है। उसके बाद इसे सेंड कर देंगे, ठीक है। और टाइप करने के बाद इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पे दो जो लाइन दिख रहा है इस पे क्लिक करेंगे और फिर इटैलिक पे क्लिक कर देंगे तो ये इटैलिक हो जाएगा। स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक करेंगे तो स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। फिर इसे आप सेंड कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों लास्ट में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए इस पर आपको क्लिक करना है और फिर इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये वाला सिंबल जो है तीन बार आपको लिखना है। उसके बाद कुछ भी जैसे मान के चलिए हम लिखते हैं, आप देख सकते हैं ये नॉर्मल टाइप हम कर दिए हैं। उसके बाद आपको फिर इस पे क्लिक करना है और यहाँ से तीन बार इस सिंबल को फिर से ले लेना है। अब आप देख सकते हैं इस फॉन्ट का स्टाइल आपको चेंज दिख रहा है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।